Exercise 2.2 question number two में हमें सम ऑफ जीरोस और प्रोडक्ट ऑफ जीरो दिया हुआ है और इसका हमें क्वाड्रेटिक इक्वेशन बनाकर बताना है। तो one by four sum of zero है और जो सेकंड नंबर है वो प्रोडक्ट ऑफ जीरो है। तो यहाँ पर एक फॉर्मेट होता है x square is equal to minus bracket में alpha plus beta. Alpha plus beta क्या है? Sum of the zeroes into x plus alpha beta. Alpha beta यहाँ पे प्रोडक्ट ऑफ जीरो है। तो यहाँ पर ये सम ऑफ द जीरो है, यानी अल्फा प्लस बीटा की वैल्यू दी है वन बाय फोर और product of zero alpha into beta दिया है माइनस वन। अब यहाँ पर वैल्यू पुट करेंगे, अल्फा प्लस बीटा है वन बाय फोर और अल्फा बीटा है माइनस वन, ये तो यहाँ पर ये प्लस और ये ब्रैकेट में लिखेंगे अल्फा बीटा की वैल्यू माइनस वन। अब यहाँ पर ये हो जाएगा प्लस माइनस माइनस। अब यहाँ एलसीएम लेंगे तो फोर आएगा, तो फोर का मल्टीप्लाई हो जाएगा एक्स स्क्वायर में फोर एक्स स्क्वायर, यहाँ पर फोर से फोर कैंसिल हो जाएगा तो बचेगा सिर्फ एक्स माइनस एक्स, और यहाँ पर फोर का मल्टीप्लाई हो जाएगा तो यहाँ पर आ जाएगा माइनस फोर। तो यहाँ पर माइनस वन लिखा है मैंने, यहाँ आएगा माइनस फोर। अब यहाँ पे जो क्वाड्रेटिक इक्वेशन होती है उसकी वैल्यू जीरो के इक्वल होती है, तो फोर जो डिवाइड में यहाँ पर आके मल्टीप्लाई में हो जाएगा तो ये पूरा फोर जो है वो जीरो हो जाएगा। तो क्वाड्रेटिक इक्वेशन क्या हो जाएगी, four x square minus x minus four, ये आंसर हुआ। अब जो सेकंड वाला है इसमें दिया है रूट टू और वन बाय थ्री, ये सम ऑफ जीरो है यानी अल्फा प्लस बीटा है और ये प्रोडक्ट ऑफ जीरो यानी अल्फा इंटू बीटा है। अब वैल्यू पुट करेंगे, alpha plus beta root two है और अल्फा बीटा है वन बाय थ्री, एलसीएम लेंगे थ्री, तो ये हो जाएगा three x square minus three का इसमें मल्टीप्लाई हो जाएगा थ्री रूट टू एक्स और ये थ्री से थ्री कैंसिल हो जाएगा, बचेगा सिर्फ वन। तो यहाँ पर ये थ्री मल्टीप्लाई में डिवाइड में है, यहाँ पर आके मल्टीप्लाई में आ जाएगा और पूरा जीरो हो जाएगा, तो ये हमारी क्वाड्रेटिक इक्वेशन बन गई। अब जीरो और रूट फाइव दिया है, सम ऑफ जीरो जीरो दिया है यानी अल्फा प्लस बीटा की वैल्यू जीरो दी है और जीरो को हम एक्स से मल्टीप्लाई करेंगे किसी भी नंबर से तो जीरो हो जाता है पूरा टर्म, और alpha beta product of zero root five दिया तो बचेगा सिर्फ क्या, x square plus root five, ये क्वाड्रेटिक इक्वेशन है।